हलो एब्रीवन कैसे हैं आप सब आज बनाने जा रही हूं डोर मेट या फिर इससे आप टेवल मेट भी बना सकते हैं इसे बनाने के लिए मैंने चार कलर की बूली हुई है और इसको आप साड़ी या चुन्नी से भी बना सकते हैं या फिर मेकरम से तो देखिए यहां पर मैंने 16 फंदे डाले हुए हैं आप पेर के हिसाब से जितना बड़ा बनाना चाहें उतने फंदे ले लिजिए तो देखिए मैंने इस सिंगल बूल से फंदे डाले हैं और देख यहां से ऐसे देख फंदा यहां पर बढ़ गया जाली से और इस बूल को हम इसी में लपेटते हुए जाएंगे और लाश्ट में दो फंदे बिना बूने छोड़ देंगे यह देखिए लाश्ट में दो फंदे छोड़ दिये यहीं से पलट लेंगे और इधर से ऐसे उलड़ा बनाते हुए इसको कम्प्लीट करेंगे इसको कम्प्लीट कर लेते हैं आप देखिए यहांसे फिर से हम यलो कलर लगाएंगे तो देखिए यहांसे यह वाला कलर ऐसे घुमा लेंगे यहांसे एक फंदा बढ़ा लिया लाश्ट में दो फंदे छोड़ देंगे यह देखिए लाश्ट में दो फंदे छोड़ दिये और यहांसे पलट लिया और यहांसे इसको उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट करेंगे लाश्ट तक इसको ऐसे ही बुनना है यह देखिए यहांसे आप देखिए फिर से हम इसे पलट लेंगे और यहांसे यह बैंगनी वाला कलर लगाएंगे और एक फंदा फिर से बढ़ाएंगे ऐसे दो आप देखिए इसी तरीके से इसको हम लाश्ट तक बनाएंगे दो फंदे लाश्ट में छोड़ेंगे यह देखिए इस तरीके से आप देखिए यहां पे मैंने दो 4 6 छे भंदे छोड़ दिये और 3 फंदे इधर बढ़ा लिए आप देखिए एक फंदा आबी मैं और तो यहाँ पर 8 फंदे चूट जाएंगे और 4 बढ़ जाएंगे फिर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए यहाँ पर मैंने 8 फंदे 2-2 करके छोड़ दिये हैं और 4 फंदे बढ़ा लिए यह देखिए यह मैं 16 का बना रही हूँ तो आदे फंदे चूटने तक आपको इसी ही बुनूंगी अब मैं कोई फंदा नहीं बढ़ाऊंगी सिर्फ दो दो फंदे छोड़ते हुए इसको मैं बुनूंगी आप दो फंदे चोड़ दिया यही से पलट लिया इसको उल्ड़ा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे और देखिए इसी तरीके से अब हम इसमें चार फंदे तक इसको छोड़ेंगे दो दो करके छोड़ते जाएंगे यह देखिए इस तरह से मैंने चार फंदे तक इसको दो दो करके छोड़ दिया है आप देखिए यहां से सारे फंदे हम इस कलर से बैंगनी कलर से बना देंगे कि यह देखिए ऐसे लाश्ट तक इसको ऐसे ही बुनेंगे यह देखिए लाश्ट तक मैंने बना लिया और देखिए इधर से भी उल्टा बुनेंगे अब देखिए इसी तरीके से यहां पर हम चार रो बनाएंगे तो दो गांटिश्टे सीरी तरह आ जाएंगे फिर मैं आपको दिखाऊंगे यह देखिए यहां पर मैंने चार रो बना लिए तो दो गांटिश्टे श्टिच आ गई हैं और देखिए यह हाप कली ऐसे बन के कम्प्लीट हो गई आप देखिए यहां से मैं यह चार फंदे तक मैंने छोड़े थे तो अब मैं पहले चार फं यह देखिए उसके बाद देखिए यहां से ऐसे आप छे फंदे बुरूँगे इस रोग में यह देखिए दो फंदे और ले लिया आगे से यहीं से बापस पलट लिया इस तरीके से आप देखिए यहां से फिर से मैं यह एलो कलर लगाऊंगी आप देखिए दो फंदे आगे से मैं ले लिया और यहीं से पलट लोंगी अब देखिए एक दो तीन चार यहां पर आठ फंदे रह जाएंगे जब तक मैं इसको बनाऊंगे अभी मैं यह चार फंदे और बना लियती हूँ यह देखिए यहां पर आठ फंदों तक मैंने इसको बना लिया आप देखिए यहां से में फंदे घटा आऊंगी तो देखे यहां पर 2-1 पहले करूंगी ऐसे यह देखिए यहां तक बना लिए थे अब उसके बाद दो फंदे आगे से ले लूंगी यह ले लिए और यहां से इसको पलट लूंगे यहां से उल्टा बुनते हुए कम्प्रीट करूंगी आप देखिए यहां से फिर से मैं एक फंदा घटाऊंगी और दो फंदे आगे से ले लूँगी यह देखिए यहां तक ले लिए और देखिए दो आगे से आप देखिए इसी तरीके से अभी मैं दो फंदे और घटाऊंगी और यह यहां से चार फंदे और लोंगी दो दो करके यह देखिए इस तरह से मैंने यह कली बनाके कम्प्लीट कर ली एक कली बनके यह कम्प्लीट हो गई आप देखिए एक, दो, तीन, चार, पार, छे, साथ, आठ, आठ, दुने, सोले, सोले फंदे फिर से बचे हुए हमारे पास, आप देखिए यहां से मैं थार्ड कलर अटेच करूँगी और यहां से दूसरी कली स्टार्ट होईगी, तो देखिए सभी फंदे हम इसको उल्टा लेंगे यहांसे, ऐसे, यहां तक बना लिया सभी फंदे, आप इस फंदे को हम उतार लेंगे ऐसे, भूल को अपने तरफ करेंगे और यहां से उल्टा बना लिए अटे हैं से बचेंगी यहां होईगी बनाते हुए पूरा कम्प्लीट करेंगे और देखिए यहां से अगली कली स्टार्ट हो जाएगी यह देखिए आप देखिए इसी तरीके से मैं इसको पूरा बना के कम्प्लीट करूँगी जिस तरह से मैंने देखिए इसको कर रखा है यह देखिए छै कली में यह पूरा हो गया है अगर आप ज्यादा बड़ा बनाएंगे तो हो सकता है इसमें आठ वी कली बन जाए तो देखिए यहां पर मैंने यह वाली कली यहां तक कर ली आप देखिए इसको मैं क्लोज करूँ यह देखिए सबी भंदे मैंने क्लोज कर दिये अब देखिए इसको हम ऐसे कर लेंगे और यहां से यह देखिए यहां से लेकिए यहां तक इसको ऐसे पकड़ लेंगे और इसको सिल देंगे तो मैं इसको सिल देती हूं